Hello friends, welcome to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूँ आपके लिए खूबसूरत मोजे छोटे बच्चों के लिए। ये मैंने zero to six month baby के लिए बनाया है और बहुत हेल्दी बच्चा नहीं है तो ये वन ईयर तक के बेबी को आराम से फिट आ जाएगा, मतलब लूज़ नहीं होगा, फिट आ जाएगा। और मोजे इसी तरह के चाहिए जो बच्चों के पैर में एकदम फिट हो जाए, ठीक है। बहुत प्यारे हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं। देखिए ये डिज़ाइन मैंने अभी कुछ दिन पहले आपको बताई थी, एकदम रेडीमेड स्टाइल में और बहुत सुंदर है, बहुत जल्दी बन जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले हम फंदों का डिस्ट्रीब्यूशन कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने इकतीस फंदे लिए हैं और जब भी आप मोजों के लिए फंदे डालें तो देखिए थोड़ा सा ऊन आपका पीछे की तरफ बचा होना चाहिए जिससे आप फंदे डाल रहे हैं, क्योंकि हमें जब ये बैक पोर्शन सिलना होता है तो हमें इस कलर के धागे की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो आपको छः के मल्टीपल में फंदे लेने हैं, किसी भी साइज़ का बनाइए। ये आपका एक साल तक के बच्चों के लिए इतने ही फंदे लगेंगे, थोड़ा सा लंबाई बस बढ़ाना है। तो यहाँ पे मैंने इकतीस लिए हैं, छः सिक्स का मल्टीपल थर्टी प्लस वन, इकतीस फंदे इसमें लिए हैं। अगर आपको टू ईयर बेबी के लिए चाहिए, दो साल, तीन साल के बच्चे, चार साल तक के बच्चों के लिए चाहिए तो आप सैंतीस फंदे लीजिए, सैंतीस फंदे। फिर उसके बाद पाँच, छः, सात, आठ साल तक के बच्चों के लिए तिरालीस फंदे लीजिए। फिर उनसे बड़े बच्चों के लिए तो आप छः छः फंदे इसमें ऐड करते जाइए, ठीक है। तो अब बाकी आपको लेंथ जो है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। बच्चे का पैर छोटा है तो लेंथ छोटी कर सकते हैं, बड़ा बड़े बड़ा पैर है तो लेंथ बढ़ा सकते हैं। तो देखिए ये मैंने इकतीस फंदे लिए हैं और यहाँ पे हम ब्लू और येलो में बना रहे हैं। देखिए यहाँ पे ब्लू कलर का ऊन जोड़ लिया है। राइट साइड है हमारी, दो फंदे आपको ब्लू कलर से सीधे बुननी है, ठीक है। देखिए एक, दो, आठ आठ सिलाई का पैटर्न है। फर्स्ट रो है तो थोड़ा सा टाइट है। फिर एक फंदा हम स्किप करेंगे, देखिए, ठीक है। फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर एक स्किप करेंगे, अब फिर तीन फंदे बुनेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन, ठीक है, बुनेंगे। फिर उसके बाद एक फंदा स्किप करेंगे, फिर एक बुनेंगे, फिर एक स्किप करेंगे, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। फिर तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन, तीन बुने। फिर हम एक उतारेंगे, एक बुनेंगे, फिर एक उतारेंगे, फिर तीन बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, फिर एक उतारेंगे, फिर एक बुनेंगे, फिर एक उतारेंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन, ठीक। फिर एक उतारेंगे, एक बुनेंगे और एक स्किप करेंगे। अब लास्ट में दो फंदा है तो इनको हम सीधा बुन लेंगे, ठीक है। ये देखिए ये देखिए, ये इस तरह से हमने इसको बनाया, ये देखिए, ठीक। और फिर रॉन्ग साइड से उल्ट, रॉन्ग साइड से आपको कुछ करना नहीं है। ये जो बुने हुए फंदे इसको हम उल्टा बुनेंगे और उतारे हुए को उतार लेंगे। देखिए ये बुना, ये बुना, फिर इसको हमने स्किप किया, फिर ये ब्लू वाला बुना। तो जो बुना हुआ है उसी को बुनना है, जो कलर का धागा होगा उन फंदों को बुनना है, बाकी को स्किप कर देना है, ठीक है। तो इस रो को हम इस तरह से बना के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए दो सिलाइयाँ हमने बना के कंप्लीट कर ली। अब हम सीधी तरफ हैं, पीले से बनाएंगे, एक कलर की दो दो सिलाई होंगी। ध्यान दीजिएगा कहीं ऐसा ना हो कि आप इस धागे से बुन लें, मेरे साथ अक्सर ऐसा हो जाता है। चलिए अब पहला फंदा तो हम बुनेंगे येलो, ठीक है, पहला येलो बुनेंगे, फिर अगला वाला जो फंदा है नीला वाला ये उतार लेंगे, ठीक। अब तीन फंदा हम येलो बुनेंगे। देखिए जो ब्लू की रो थी वही है, देखिए एक दो और ये तीन, तीन फंदे हमने बुन लिए, ठीक। फिर एक उतारेंगे, एक बुनेंगे, एक उतारेंगे, फिर तीन बुनेंगे। देखिए तो ये जो हमने तीन ब्लू कलर के बुने थे उसके बीच वाला बुना जाएगा येलो, बाकी अगल बगल के उतरेंगे, ठीक है। तो इस रो को आपको ऐसे ही कंप्लीट करना है। तीन येलो बुनना है, फिर एक उतार लेना है ब्लू, फिर एक ब्लू को बुन देना है, फिर एक ब्लू उतार लेना है, फिर तीन फंदे येलो, एक दो और ये तीन हो गया, ठीक है। फिर एक उतारेंगे, एक बुनेंगे, एक उतारेंगे, अब तीन बुनेंगे। देखिए एक दो तीन, ठीक। फिर एक बुना, एक उतारा, एक, तीन फंदे, एक दो तीन, फिर एक उतारेंगे, लास्ट वाला बुन लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ से जो येलो वाला है उसको येलो कलर से बुनेंगे और जो ब्लू वाला है उसको उतार लेंगे। देखिए ये बुना, इसको उतार लिया, एक दो तीन, फिर इसको उतारा, फिर एक बुना, फिर एक उतारा, फिर एक दो तीन, ये देखिए, ठीक है। तो ऐसे ही बुन लेंगे, ये रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमने चार सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट कर ली। अब पांचवी सिलाई देखिए ये फंदा जो है कॉर्नर वाला येलो वाला उतार लेंगे। पांच फंदे हम ब्लू बुनेंगे, नीले से हम पांच फंदे बुनेंगे। देखिए एक दो तीन। फ्रेंड जब इस तरह की डिज़ाइन हो तो मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि आप बुनाई लूज़ रखें, लूज़ बुनाई रखें, डिज़ाइन बहुत अच्छे से उभर के सामने आएगी। देखिए पांच फंदे बुने, एक उतारा, फिर पांच बुनेंगे, एक दो तीन चार, पाँच, ठीक है। फिर एक फंदा हम उतारेंगे, फिर पाँच बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। देखिए फिर इसको स्किप करेंगे, फिर एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ठीक। फिर इसको उतारेंगे, फिर पाँच, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। लास्ट वाला हम स्किप करेंगे, ये देखिए इस तरह से। और रॉन्ग साइड से बुने हुए को बुन लेंगे, उतारे हुए को उतार देंगे, ठीक है। इसको ऐसे एक, दो, ठीक है। फिर इसको हमने ऐसे उतार लिया, फिर पाँच बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर इसको हम ऐसे उतार लेंगे। तो ऐसे हम बना लेंगे इसको। ये देखिए हमारी छः रो कंप्लीट हो गई, दो लाइन और है इस डिज़ाइन में। देखिए अब येलो में शुरू में हम चार फंदा बुनेंगे, येलो कलर से बुनना है। देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदा बुनेंगे, सॉरी। और ये पाँच के बीच वाला है ब्लू, ये उतारेंगे, ठीक है। फिर एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच फंदा बुना, फिर एक उतार लिया, फिर पाँच बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच हमने बुन लिया, फिर एक उतारेंगे, फिर पाँच बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। तो ऐसे ही हम लास्ट तक बना लेंगे। देखिए फिर से रॉन्ग साइड पे आ गए, लास्ट रो है हमारी एट्थ रो। तो बुने हुए फंदों को, येलो येलो वाले फंदे को बुन लेंगे। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से, और ये जो ब्लू वाला है इसको उतार लेंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से, तो इसको बुन के हम पहले कंप्लीट करते हैं, तो बना लेते हैं इसको।
ये देखिए, ये हमारी आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, एक डिज़ाइन हमारी कंप्लीट हो गई। अब देखिए इस मोजे में हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः डिज़ाइन बनाई है। तो ये इसमें हम छः डिज़ाइन बना लेंगे, पांच डिज़ाइन और बना लेंगे। अगर आप बड़े बच्चों का बना रहे हैं तो एक डिज़ाइन, जैसे मान लीजिए दो, तीन, चार साल तक के बच्चों के लिए दो डिज़ाइन और एक्स्ट्रा बनाएं, मतलब छः के अलावा आठ डिज़ाइन बनाएं। और बड़ों के लिए आप दस बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप इसी डिज़ाइन में अंगूठे वाले मोजे बनाना चाहते हैं तो मैं लास्ट में इसके लिए आपको टिप्स भी बताऊंगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे छः डिज़ाइन बना के फिर आपको बताती हूँ।
ये हमने छः डिज़ाइन बना ली है। अब हमें येलो कलर की ज़रूरत नहीं है, तो येलो कलर को हम यहाँ पे कट कर देंगे, ठीक है। अब येलो कलर हटा देते हैं। इसको हटाने के बाद यहाँ पे आपको गांठ लगा देना है ताकि ये धागा यहाँ से खुले ना, ठीक है।
ठीक, अभी देखिए अब यहाँ से हमारी जो है सातवीं डिज़ाइन शुरू होगी। तो पहली लाइन तो हम डिज़ाइन को स्टार्ट करेंगे, फिर उसके बाद फंदों को घटाएंगे। अब देखिए अगर आपको इसके बाद अंगूठे वाले बनाने हैं, ठीक, तो यहाँ से आप सारे फंदों को ब्लू कलर से बुन लीजिए, पीछे से बुन लीजिए। फिर इसके बाद अंगूठे का पार्ट अलग कर लीजिए, इतना पार्ट, जैसे मान लीजिए इतना आपको अंगूठे के लिए चाहिए तो अंगूठे का इसको अलग बुनिए, फिर इसको अलग बुनिए, और फिर इसे देखिए इस तरह से, ये देखिए मान लीजिए अंगूठे का हो गया, ये इस तरह से इसको ऐसे करके सिल लीजिए, ठीक है। तो इसमें अंगूठे वाले बन जाएंगे। अब देखिए बिना अंगूठे वाले में हमारी डिज़ाइन की फर्स्ट यहाँ पे है दो, फिर एक स्किप किया, एक बुना, एक स्किप किया और फिर तीन सीधा। तो ये वाली रो हम जैसे हम डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं फर्स्ट रो वो बना के पहले हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये हमने बुन लिया, देखिए फर्स्ट रो हमारी बन गई, जो हमने यहाँ पे ये फर्स्ट रो डाली वो डाल ली है, ठीक है। अब रॉन्ग साइड से देखिए ये जो दो फंदे हैं इनको आपको एक करना है, ठीक है। देखिए ये जो दो फंदे हैं, शुरू में दो हैं तो इसको आपको दो का एक करना है, इसको येलो को उतारना है, ब्लू बुनना है, फिर येलो उतारेंगे, फिर ये देखिए तीन का, ये देखिए तीन फंदे हैं, इन तीन का हम एक करेंगे, ठीक है। ये हमने एक किया, फिर इसको उतारा, एक ब्लू बुना, जो एक है उसको बुन लेंगे और जो तीन फंदे हैं उन तीन का हम एक कर देंगे। देखिए तीन का हमने एक किया, ठीक है। फिर एक उतारेंगे, फिर ये बुन लिया हमने, इसको उतारा। अब देखिए फिर तीन फंदे हैं तो ये तीन का, देखिए तीन का हम फिर से एक कर देंगे, ठीक है। फिर इसको उतारेंगे, एक बुन लेंगे, इसको उतारेंगे और फिर ये जो है ये देखिए इसको हम ऐसे बुन लेंगे, ठीक है। फिर एक उतारा, एक अकेला, फिर इसका इसको लेंगे, दो फंदे हैं, दो का हम एक कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए दो सिलाई हो गई। अब तीसरी सिलाई में हमको सारे फंदों को सीधा सीधा बुन लेना है, राइट साइड से हम एक भी फंदा घटाएंगे नहीं, ठीक है। देखिए ऊन को आप कैसे ट्विस्ट करना है, अंदर चला जाएगा ये। तो ये सारे फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। तो बुन लेते हैं सीधा। ये देखिए अब फिर रॉन्ग साइड से आ गए हैं, तो देखिए यहाँ पे पहला फंदा आपको उल्टा बुनना है, फिर हम दो फंदों का एक करेंगे। देखिए दो, दो फंदों का हम एक करेंगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे। देखिए दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे। देखिए दो फंदे, दो का एक करेंगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर एक उल्टा बुनेंगे, फिर हम दो फंदों का एक करेंगे, फिर एक बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे,
फिर एक बुनेंगे, लास्ट में देखिए दो फंदे तो इन दोनों का हम एक कर लेंगे, ठीक। और इधर से देखिए राइट साइड से आपको सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुनना है। अब देखिए चाहे तो सीधा भी रख सकते हैं, पर यहाँ पे हम थोड़ा सा उल्टा बुनेंगे। सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमने सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया। फिर अब राइट साइड से हैं, सॉरी रॉन्ग साइड से अब दो दो फंदों का एक करेंगे। देखिए ये दो का एक किया, फिर दो फंदों का हमने एक किया, फिर दो का एक किया, फिर हम दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, लास्ट में दो है, दो का एक कर लेंगे, ठीक। फिर इधर से इन सारे फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। देखिए फिर इधर से आ जाएंगे हम, फिर दो दो फंदों का एक करेंगे। देखिए दो का हमने एक किया, दो का एक किया, फिर हमने ये दो का एक किया, लास्ट में एक फंदा इसको हम उल्टा बुन लेंगे। अब इस तरह से हम सारे फंदों को एक साथ उल्टा बुन लेंगे। चार फंदे हैं, इन चारों को आपको एक साथ उल्टा बुन लेना है। देखिए इसको थोड़ा बड़ा करके धागा, थोड़ा सा धागा हम बाहर निकालेंगे जिससे हमारे मोजे की अच्छे से सिलाई हो सके, ठीक है। तो थोड़ा धागा निकाल के इसको हम यहाँ पे कट कर देते हैं। अब इस धागे में आपको सुई डाल देना है, तो सुई को डाल लेते हैं। देखिए सुई डालने के बाद आपको मोजे को उल्टा कर लेना है। और देखिए आपको जो है, देखिए ये जो धारी है, ये देखिए ये इसको ऐसे मिलाना है, मिला के रखना। देखिए ये ऐसे मिला के तीन डिज़ाइन तक, देखिए ये तीन यहाँ तक, यहाँ तक हम सिल लेंगे। यहाँ हम पैर डालने के लिए इसको खुला छोड़ेंगे, ठीक है। तो इसको ऐसे कर लेते हैं पहले। देखिए यहाँ से देखिए डिज़ाइन, डिज़ाइन से आपको डिज़ाइन को मिला के रखना है इस तरह से। देखिए कैसे हुआ। अब यहाँ से हम इसको लाइन को लाइन से मिला के रखना। देखिए ऐसे ना हो, ठीक है। ये ब्लू और ये देखिए ये ऐसे मैच करके हो। तो इसकी सिलाई हम पहले कर लेते हैं।
अक्सर बुनाई करते तो एक साइड थोड़ी लूज़ जाती है, तो जब सिलते हैं तो हम एक साइड थोड़ा सा आगे पीछे हो जाती है, तो अगर ऐसा होगा तो डिज़ाइन हमारी बैठेगी नहीं, मतलब आ, मिलेगी नहीं, तो बेकार लगेगा। तो डिज़ाइन को मिलाना ख़ास तौर पर है। देखिए अब तीन डिज़ाइन हो गई, ये तीन बची हुई है, तो यहाँ पर हम इसको गांठ लगा देते हैं इस तरह से। गांठ लगाने के बाद सिलाई इस तरह से इसको पीछे ले आएंगे। यहाँ पे ऊन को हम यहाँ पे कट कर देंगे। अब देखिए इसके बाद हमने ये जो पीछे हमने ये येलो कलर का धागा छोड़ा था, इसमें हमने गांठ डाल ली है, तो इसको इस तरह से आपको सिलना है। देखिए यहाँ पे जो है हम इसकी सिलाई कर लेते हैं, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। इसको हम इस तरह से कर लेंगे ऐसे। तो इसकी यहाँ से यहाँ तक आपको सिलाई कर लेनी, तो सिलाई कर लेते हैं। ये देखिए हमने सिलाई कर ली, ऊन को भी कट कर दिया। देखिए ये हमारे मोजे तैयार हो गए। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए इसकी डिज़ाइन कितनी अच्छी सेट हुई है, देखिए इस तरह से, ठीक है। तो लग रहा है ना प्रिटी, देखिए ये देखिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये मुझे पसंद आएंगे, बनाने का तरीका समझ में आएगा, और पसंद आएंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप इस तरह के मोजे बनाते हैं तो उसकी फ़ोटो भी मुझे भेज सकते हैं मेरे फेसबुक पेज या इंस्टाग्राम meri shaily पे। तो कैसे लगे आपको ये सॉस मुझे सॉक्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, bye bye.